ऑल राइट दोस्तों, क्या हाल चाल। इस video में हम लोग बात करने वाले हैं systemctl command के बारे में, जिसको यूज़ करके हम अपने Linux पे जो भी हमारी सर्विसेज हैं उसको मैनेज कर सकते हैं। हमने काफ़ी सारी अपनी पुरानी वीडियोस में भी इस कमांड का यूज़ किया था अपनी सर्विसेज को स्टार्ट स्टॉप करने के लिए, बट हम लोग इसके बारे में कुछ और भी चीज़ें देखेंगे। एंड सबसे पहले तो बात करते हैं सर्विसेज की। तो सर्विसेज क्या होता है, एक सिंपली एक प्रोग्राम हम उसको कह सकते हैं या तो एप्लीकेशन जो कि बैकग्राउंड में चलता रहता है एंड उससे हम लोग बाहर से एक्सटर्नली उस पर इंटरेक्ट करते हैं, ठीक है। तो वन ऑफ द एग्जांपल मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे विंडोज़ पे भी सर्विसेज होती हैं। जैसे कि यहाँ पे विंडोज़ में सिंपली सर्च करोगे सर्विसेज तो आपको यहाँ पे पूरी सर्विसेज की आपकी लिस्ट दिख जाएगी। वन ऑफ द एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि आप जब माई एस क्यू एल इंस्टॉल करते हो एंड यूज़ करते हो, सो यहाँ पे देखोगे तो ये देखो माई एस क्यू एल की एक सर्विसेज चलती है जो बैकग्राउंड में हमेशा चलती होती है, राइट। यहाँ पे आपका ये डेटाबेस चल रहा है एंड आप एक्सटर्नली किसी टूल से इसको इंटरेक्ट करते हो, जैसे कि आप कमांड लाइन हो गया तो वर्क बेंच हो गया, वहाँ से आप क्वेरी एग्जीक्यूट करते हो एंड यहाँ पे ये सर्विस उस पर रिस्पॉन्ड करता है, ठीक है। तो इस तरह से काफ़ी सारी सर्विसेज हमारी Linux पे भी होती है एंड उसको मैनेज करने के लिए हम लोग systemctl command का यूज करते हैं। आगे देखते हैं what is the systemctl। Okay, it is used to control the status of the services. Syntax की बात करें तो systemctl, उसके बाद कोई ऑप्शन कि अब मैं क्या एक्शन उस पर परफॉर्म करना है एंड उसके बाद हम अपनी सर्विसेज का नाम दे सकते हैं। ओके, सबसे पहले तो देखते हैं कि कुछ इसके ऑपरेशन, जैसे कि बहुत ही सिंपल ऑपरेशन से स्टार्ट करते हैं। systemctl स्टार्ट या तो स्टॉप एंड सर्विस का नाम। किसी सर्विस को आपको स्टार्ट करना तो सिंपली आप इस तरह से यूज कर सकते हो, या तो स्टार्ट या तो स्टॉप, ठीक है, बहुत ही सिंपल है। एंड एक बार, ठीक है, तो हम लोग पहले तो टर्मिनल पे चलते हैं एंड इसके रिलेटेड कुछ एक्शन भी परफॉर्म करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आ गया हूँ अपने Linux सेंटोस एनवायरनमेंट में एंड इसमें एज अ रूट मैंने लॉग्ड इन है, ओके एंड ठीक है। तो यहाँ पे मेरे पास एक एच टी टी पी डी नाम की मेरे पास एक सर्विस है, राइट, एंड उसे मुझे स्टार्ट करना है तो मैं सिंपली करूंगा यहाँ पे systemctl, okay and start and उसके बाद एच टी टी पी डी। मैं जैसे ही स्टार्ट करता हूँ, okay so like this, and उसी तरह से हम स्टॉप भी कर सकते हैं। बट अगर ठीक है, तो एक बार जब हमारी स्टार्ट हो जाती है तो स्टॉप होती है, तो हम उसको चेक कैसे करें कि यार हमारा जो टास्क था वो सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो गया, कि मतलब हमारी सर्विस सक्सेसफुली स्टार्ट या स्टॉप हुई है कि नहीं, हम उसको कैसे चेक करें। So to check the status simply क्या है, systemctl स्टेटस एंड जो भी सर्विस नेम से अभी, अभी हम लोग ने स्टार्ट किया था वही सर्विस हम लोग यूज करेंगे। सो चलते डायरेक्ट। अब देखो यहाँ पे स्टार्ट किया था ना, यहाँ पे इसके जगह सिंपल कर दो स्टेटस। अब मैं जैसे स्टेटस करता हूँ, सो अगर आप देखोगे यहाँ पे एक्टिव के अंदर लिखोगे एक्टिव एंड रनिंग, तो एक्टिव एंड रनिंग है मतलब कि हमारा यहाँ पे सक्सेसफुली स्टार्ट हो गया था, राइट। एंड सिमिलरली जैसे कि हम लोग ने स्टार्ट किया था, हम लोग यहाँ पे स्टॉप भी कर सकते हैं।
ठीक है। एंड जैसे ही स्टॉप किया है अभी हमें चेक करना है, तो हम लोग सिंपली स्टेटस देख सकते हैं इसका and now you can see कि यहाँ पे इनएक्टिव एंड डेड, मतलब ये सर्विस डेड है, यहाँ पे बंद है। ओके, सो इसी सीरीज में एक और हमारे पास ऑप्शन होता है रीस्टार्ट करने का किसी सर्विस को। सपोज आपने किसी सर्विस में, ठीक है, किसी जो हमारा जो भी एप्लीकेशन है तो प्रोग्राम में कुछ कॉन्फ़िगरेशन में कुछ चेंजेस किए हैं एंड आप उसको ए, मतलब इफेक्ट में लाना चाहते हो जो भी चेंजेस हैं, तो इसके लिए आपको सर्विस को रीस्टार्ट करना पड़ता है। तो रेदर देन कि आप स्टॉप करो फिर से स्टार्ट करो, तो आप सिंपली एक ही कमांड में इसका यूज़ कर सकते हो। सिंपली क्या है, systemctl रीस्टार्ट कर दो तो वो आपके स्टॉप होकर फिर से स्टार्ट हो जाएगा एंड जो भी आपने चेंजेस किए हैं वो उसका इफेक्ट में ले लेगा। सो अगर टर्मिनल पर देखें तो simply systemctl restart and उसके बाद आपको सर्विस का नाम देना है। मैं जैसे ही करता हूँ एंटर, सो ये आपकी जो सर्विस है वो रीस्टार्ट हो जाएगी। एंड रीस्टार्ट करने के बाद आप फिर से उसका स्टेटस चेक कर सकते हो कि इट्स प्रॉपरली स्टार्टेड और नॉट. सो यहाँ पे स्टेटस देख लेते हैं। सो यहाँ पे अगर आप देखोगे, देखो अब अभी जब आप स्टेटस चेक करते हो ना, तो यहाँ पे आपको एक बेसिक लॉग्स भी दिखाई देते हैं सर, आपकी सर्विस से रिलेटेड। सो अगर आप यहाँ पे देखोगे नीचे तो देखो यहाँ पे जो सर्विसेज थी, ठीक है, सो यहाँ पे टाइमिंग्स भी आप देखो, देखो यहाँ पे स्टॉप्ड हुई फिर से स्टार्ट हुई। तो इन दिस वे आप चेक भी कर सकते हो कि यहाँ पे आपकी जो सर्विस है प्रॉपरली रीस्टार्ट हुई है या नहीं। ओके, सो अब बात करते हैं systemctl enable service. तो किसी सर्विस को इनेबल करने का क्या मतलब होता है एंड क्यों करते हैं, राइट? अगर हम चाहते हैं कि हम जो हमारी कोई एक सर्विस हो वो हमेशा अप एंड रनिंग होना चाहिए, इवन अगर हमारा कंप्यूटर रीस्टार्ट हो जाए तो रीबूट हो जाए, तब भी हमारी सर्विस ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जानी चाहिए। अभी, अभी हमें हमेशा हर बार वहाँ पे जाके मैनुअली स्टार्ट करने की ज़रूरत ना हो, तो उसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, किसी सर्विस को इनेबल कर सकते हैं कि अभी तो जैसे कि हम लोग ने एच टी टी पी डी जो अभी सर्विस स्टार्ट करी थी, अ, अगर उसके बाद हमारा सिस्टम रीबूट हो जाता है तो हमारी सर्विस स्टॉप्ड हो जाएगी, बट इनेबल करने के बाद वो हमारी स-, जो सर्विस है हमेशा अप एंड रनिंग रहेगी। तो ये उसका एक बेनिफिट होता है। एंड, uh, जैसे कि काफ़ी सारी सर्विसेज है, अभी जैसे कि आप वेब सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हो तो आप, आपको हमेशा अपनी सर्विसेज अप एंड रनिंग रखना पड़ेगा, उस केस में आप इनेबल कर सकते हो। तो यहाँ पे टर्म-, टर्मिनल पे चलते हैं। अभी देखो मैंने यहाँ पे जो H T T P D service थी उसको स्टॉप कर दिया, राइट। अब मैं इसको पहले तो देखो एक चीज़ है कि इसका हम लोग, अ, स्टेटस देख लेते हैं पहले। तो स्टेटस देखने के लिए बहुत ही सिंपल सा है कि, अ, यहाँ पे लास्ट में देखोगे तो systemctl is enabled and उसके बाद सर्विस नेम देके आप चेक कर सकते हो इज इनेबल्ड। मैं पूछ रहा हूँ कि इनेबल है कि नहीं, तो यहाँ पे देखोगे तो ये सर्विस अभी डिसेबल्ड है, ठीक है। सो एक तरीका ये भी है इस तरह से चेक करने का। अगर मैं इसको इनेबल कर देता हूँ, ओके इनेबल, यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि आप जब इनेबल करते हो किसी सर्विस को, इसका मतलब ये नहीं है कि वो स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। तो वो खुद ब खुद स्टार्ट नहीं होगी। अभी जैसे कि मैं स्टेटस देखता हूँ तो यहाँ पे देखोगे इनेबल तो कर लिए बट ये अभी भी इनएक्टिव है, ठीक है। सो हमें इसको स्टार्ट करने के लिए फिर से, अ, systemctl स्टार्ट इस तरह से करना पड़ेगा, स्टार्ट, ठीक है।
ओके, एंड अब मैं अभी तो आप लोग ने इनेबल कर दिया था, उसके बाद हम लोग इज़ इनेबल्ड फिर से चेक करते हैं। सो यहाँ पे देखोगे तो इनेबल्ड यहाँ पे आपको दिखा रहा है। एंड यहाँ पे अभी हम लोग ने दो स्टेप्स में प्रोसेस किए कि सपोज कोई स्टॉप है कोई सर्विस एंड उसको इनेबल एंड स्टार्ट हमें एक साथ करना है, तो हम लोग इस तरह से भी कर सकते हैं। अगर आप देखोगे ये command systemctl enable and उसके बाद हाइफन हाइफन नाउ कर दोगे एंड उसके बाद सर्विस का नाम दोगे, तो यहाँ पे हाइफन हाइफन नाउ से क्या होगा, इनेबल के साथ साथ वो स्टार्ट भी आपके लिए कर देगा। सो एक कमांड में अपना काम हो जाता है। So this is one of the option. Okay, अब जाते हैं डिसेबल पे। तो देखो डिसेबल का इतना ही मतलब होता है कि जब भी हमारा कंप्यूटर रिबूट होगा तो हमारी सर्विस ऑटोमेटिकली स्टार्ट नहीं होगी। सिंपल इतना ही मतलब है डिसेबल का। बट अगर आप ये चीज़ सोच रहे हो कि डिसेबल मतलब कि कोई भी यूज़र इसको स्टार्ट ना कर पाए, तो ऐसा नहीं है। उसके लिए भी एक ऑप्शन है हमारे पास, क्योंकि देखो हम जब नॉर्मली डिसेबल करते हैं तो आप कोई भी यूज़र सिंपली स्टार्ट करते कर सकता है उस सर्विस को। बट अगर हम चाहते हैं कि ऐसा ना हो तो हम लोग क्या है उस सर्विस को मास्क कर सकते हैं। अब जैसे कि आप देखोगे to prevent the service to start we can use the mask. तो यहाँ पे systemctl मास्क एंड उसके बाद सर्विस नेम दे देना आपको। तो इसके बाद क्या होगा, कोई भी नॉर्मल यूजर, नॉर्मल क्या कोई भी यूजर उसको डायरेक्टली स्टार्ट नहीं कर सकता। एंड दूसरी चीज, अगर ये सर्विस किसी प्रोग्राम या कोई एक्सटर्नल प्रोग्राम के थ्रू अगर मतलब कोशिश कर रहा होगा कि ये सर्विस स्टार्ट करने की, तो भी नहीं होगा। ये भी एक रीज़न हो सकता है। अब जैसे किसी स्क्रिप्ट में लिखा हो या तो कोई दूसरा सर्विस इस पे डिपेंडेंसीज हो, तो ये सर्विस फिर भी स्टार्ट नहीं होगी। सो, अभी हमारी H T T P D service, अ, इनेबल्ड है, जैसे कि आप देख सकते हो। तो हम लोग सिंपली पहले तो इसको डिसेबल कर देते हैं। तो यहाँ पे देखो स्टेटस भी दिख रहा है डिसेबल्ड। ओके, अभी हम लोग करेंगे इसकी मास्किंग, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, systemctl उसके बाद कर देंगे mask and yeah that's it. And इसके बाद अगर मैं इसको स्टार्ट करने की कोशिश करूं तो आप देखोगे systemctl start H T P D, simply H T T P D करता हूँ। सो यहाँ पे देखोगे तो failed to start H T T P D service. Okay, ये सर्विस मास्क है तो ये स्टार्ट नहीं होगी। इवन मैं एज अ रूट हूँ, यूजर से यहाँ से परमिशन से यहाँ पे कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। तो जब तक वो मास्क रहेगी हम उसको स्टार्ट नहीं कर पाएंगे। सो इन केस अगर ये रिक्वायरमेंट है आपकी कि अगर आप नहीं चाहते हो किसी भी तरह से आपकी सर्विस आप पाएँ तो आप उसको मास्क कर सकते हो। एंड, uh, अगर आपका कुछ काम हो गया है, अगर आप चाहते हो फिर से उसको रिलीज़ करने के लिए, तो आप सिंपली अनमास्क करके उसको स्टार्ट कर सकते हो। अभी मैंने अनमास्क किया एंड उसके बाद मैं स्टार्ट करता हूँ, तो यहाँ पे सिंपली स्टार्ट हो जाएगा। अब के बाद हम लोग कुछ और भी ऑपरेशन देखते हैं systemctl को यूज़ करके। आ, जैसे कि सिंपल कुछ कंप्यूटर कंट्रोल commands, जैसे कि systemctl power off. अगर आपको अपने सिस्टम पावर ऑफ करना है तो यूजिंग द command, सो ये एक तरीका है। ओके, रीबूट करना वो भी कर सकते हो, systemctl reboot, या तो नॉर्मल रीबूट से भी एक्चुअली हो जाता है, ठीक है। सिस्टम डी कमांड है वो।
एंड उसके बाद systemctl hyphen I reboot, मतलब आ, कोई भी दूसरे यूजर्स लॉग्ड इन है सो उसको भी इग्नोर करके मतलब फोर्सफुली इसको रीबूट कर देगा। सो दिस इज इसके बाद systemctl के कुछ और भी हम ऑप्शंस देखते हैं। तो list all the sockets in memory available for the inter process communication. So जो भी with in the programs communications के लिए जो भी सॉकेट्स अवेलेबल हैं उसके बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप यूजिंग दिस कर सकते हो। Systemctl list sockets and types भी उसका देखना है तो hyphen hyphen show types and list sockets, so इस तरह से आप देख सकते हो। तो टर्मिनल पे एक बार ट्राई करके देखते हैं। देखो यहाँ पे systemctl hyphen hyphen show types and list sockets. So and जैसे ही एंटर करता हूँ सो आप इस तरह से देखोगे डिफरेंट कॉलम्स है, यहाँ पे लिसन है एंड यहाँ पे सॉकेट टाइप्स, कौन सा टाइप का है वो, अलग-अलग टाइप एंड कौन सी यूनिट इसको यूज़ कर रही है, ठीक है। सो ये काफ़ी काफ़ी जगह हेल्पफुल रह सकता है अगर आपको सॉकेट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहिए तो ये आप कर सकते हो। जैसे कि अगर हम यूनिट्स की बात करें, अब यहाँ पे systemctl, अब सिंपली यहाँ पे systemctl करते हो तो यहाँ पे देखोगे तो आपको यहाँ पे यूनिट्स दिखाई देंगे। अगर आपको सपोज जो भी एक्टिव एंड रनिंग जो भी प्रोसेस है यूनिट्स है उसके बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप सिंपली क्या कर सकते हो, यहाँ पे ग्रैब कर सकते हो and running, okay, and hyphen I करके देखते हैं। तो यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे जितनी भी सर्विसेज हैं रनिंग आपको यहाँ पे दिख जाएंगी। ओके, एंड यहाँ पे आप चाहो तो ऐसे हाइफन मोर भी कर सकते हो एंड इस तरह से आप जो भी आपकी सर्विसेज हैं, देखो लोडेड, एक्टिव एंड रनिंग, ठीक है। सो ये रनिंग जो भी आपकी सर्विसेज हैं, जैसे कि यहाँ पे क्रोनी डी है, ब्लूटूथ है एंड सो ऑन, ये फायरवॉल डी सर्विस, तो यहाँ पे आपको ये सारी सर्विसेज की भी इंफॉर्मेशन मिल जाती है। सो काफ़ी जगह ये भी हेल्पफुल रहती है हमें कि जब भी हमें काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन देखनी है कि कौन सी सर्विसेज है, एक्टिव रनिंग कौन सी है, तो ये यहाँ पे आप यूनिट्स की देख सकते हो। ओके, सो अभी तक जो भी वीडियो यहाँ तक देख रहे हैं सो आप लोग के लिए एक टास्क है, प्लीज़ प्रैक्टिस ज़रूर करो कि ये भी, ये सारी जो कमांड्स हम लोग एंड यूज़ कर रहे हैं ये जो, ठीक है। तो सिंपल से कुछ टास्क है आपके लिए। तो क्या करना है आपको, check the status of a service, ठीक है। तो suppose S S H D service, ठीक है, तो आप ट्राई करो उसका स्टेटस चेक करने का। उसके बाद stop the service and recheck the status, ठीक है, एंड आपको सर्विस स्टॉप करना है, ओके, एंड उसके बाद डिसेबल करो सर्विस को, अपने सिस्टम को, कंप्यूटर को रीबूट करो एंड उसके बाद चेक करो कि वो सर्विस अब तो नहीं है, ठीक है। तो ये हो गया थर्ड टास्क। फोर्थ टास्क क्या है, इनेबल द सर्विस, किसी सर्विस को इनेबल करो एंड अपने सिस्टम को रीबूट करो एंड चेक करो कि वो सर्विस आप आई है कि नहीं, ओके। क्योंकि अभी तक हम लोग थ्योरेटिकल पढ़ रहे हैं, बट हम लोग चेक कैसे करेंगे, कंफर्म कैसे करेंगे कि it is really working. So ये इसीलिए हम लोग ये टास्क हम लोग कर रहे हैं परफॉर्म। एंड लास्ट में stop the service and mask it and try starting it to check if the it it is successful, ठीक है। किसी सर्विस को स्टॉप करो एंड मास्क करो एंड उसके बाद चेक करो ट्राई करने का कि वो स्टार्ट हो पा रही है कि नहीं। ऑलराइट, सो वीडियो यहीं तक था। आई होप वीडियो हेल्पफुल रही होगी, कुछ नया सीखा होगा। In that case hit that like button. Channel पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thanks for watching.